Press the bell icon from your YouTube app and never miss any update from MJ Infotainment Hello friends, तो आज के इस वीडियो पे हम बात करेंगे एक popular Hindi entertainment channel Sahara One की, जो कि काफी धूम धाम से भारत में पहली बार 28 मार्च साल 2000 में Sahara TV के नाम से launch हुआ था और इसे audience का काफी अच्छा response मिला जिस वज़े से channel को और खास बनाने के लिए April 2003 में channel का नाम साहरा मनोरंजन रख दिया गया जिसके बाद market में बढ़ते हुए channels और serials के वज़े से साहरा मनोरंजन ने एक बार फिर खुट को revamp किया और 10 October 2005 से इसने अपना final नाम साहरावन रख लिया जिसने अपने अंडर कई बढ़िया serials दिये लेकिन बढ़ते हुए new channels and competition ने साहरावन को काफ़ी tough time दिया और फिर साल 2015 से साहरावन ने अपने original shows लाना बंद कर दिया और अब ये सिर्फ movies और अपने old shows ली on year करता है वैल दोस्तों इस वीडियो पे हम आपको बताने वाले है साहरावन की history के top 20 most loved and remarkable series के बारे में तो आएए दोस्तों शुरुआत करते है रैक नमबर 20 से जाय सीरियल don't worry हो जाएगा जो कि एक comedy show था और 4 अपरे 2000 में प्रीमियर हुआ था ये show काफी funny और मज़ेदार होता था और काफी अच्छा चला तो आप बात करेंगे रैक नमबर 19 की जाय सीरियल गंगा की धीच जो कि नमबर 2010 में launch हुआ था जिसमें दिखाया गया था पाकी नाम की लड़की का गाउं में हो रहे अंदिविस्वास के खिलाब जंग इसके कुल 135 episodes आये थे वेल दोस्तों आप बात करेंगे रैक नमबर 18 की जाय सीरियल कहीं तो बिलेंगे जो कि साल 2002 में launch हुआ था जिसकी कहानी थी बच्छमन में बिछड होए चार भाई बेहन पर और फिर कैसे बड़े होने के बात वो एक दूजे से मिलते है इस खूपसराज शो के कुल 240 episodes आये थे तो दोस्तों आप बरते रैक नमबर 17 की ओर जाय सीरियल साही बीवी और गुलाम जो की 2004 में आया था और बॉलिवूड एक्टरस रवीना टंडर ने सो में छोटी बहो के लेड रोल को किया था ये एक बेंगॉली निवर पर बेस सो था और इसके कुल 104 episodes बने थे तो दोस्तों आप मोवान करते है रैक नमबर 16 के तरफ जाय साल 2002 में आया सीरियल द्रौपती जिसकी कहानी महान ग्रंथ महाभारत की एक बेहदी लोगप्रे किरदार द्रौपती की उपर बेस थी इसकी कहानी ओडिया के नोवल रजना सेनी सी प्रिरेत थी इस सो के कुल 36 episodes आय थे वैल दोस्तों आप बात करेंगे रैक नमबर 15 की जाय सीरियल हर एक आज की चूडिया जो की 2005 में नौच हुआ था जिसकी कहानी बेस थी शामली नाम की एक middle class पर strong minded girl पर जो की life की हर एक challenges का बहादुरी से सामना करती है इसके कुल 200 plus episodes बने थे तो दोस्तों आप हम आगे रैक नमबर 14 पर जाय सीरियल शुबमंगल सावधान जो की comedy show था जिसमें हम देखते हैं 3 बैचलर्स दोस्त और उनकी day to day life की कहानी और love story ये सो पूरे 2 साल बढ़िया चला तो दोस्तों आप चलते रैक नमबर 13 की योड जाय साल 2012 में आया सीरियल जिलमिल सितारों का आंगन होगा जिसमें हम एक अमीर लड़की और एक lower better class family से आने वाले लड़की की प्रेम कहानी देखने को मिली थी इसके कुल 430 episodes on year हुए थे तो दोस्तों आप बढ़ेंगे रैक नमबर 12 के तरफ जाय सीरियल रिस्तों के भर में ओलजी नियती जिसमें हम देखते हैं नियती नाम की लड़की और अंबर संग उसकी प्रेम कहानी और उसकी शादी के बाद आने वाले चैलेंजिस को वो कैसे फेस करती है ये सब सो में दिखाया गया था ये सो तीन साल चला वो भी 829 episodes के साथ तो दोस्तों आप मुवान करेंगे रैक नमबर 11 के योड जाहे 2004 में लॉँच हुआ श्री देवी जी स्टारर मालिनी अयर जिसकी कहानी में हम देखते है एक साथ इंडियन लड़की की शादी एक पंजाबी लड़के से हो जाती है और शादी के बाद कैसे वो दोनों कल्चर को साथ लेकर चलती है इस क्यूट कॉमेडी शो के कुल 84 episodes आये थे वेल दोस्तो अब बात करेंगे रैंक नमबर 10 की जहाए साहरावन का होरर सीरियल रात होने को है जिसमें एक से बढ़कर एक नव चेलिंग एन होरर स्टोरी दिखाई जाती थी इस होरर सो को डिसेंट वीवर से पमिली थी इसके कूल 309 episodes बने थे तो दोस्तो अब मोवन करेंगे रैंक नमबर 9 की ओर जहाए साहरावन का शोव सोला श्रिंगार जोकि 2006 में प्रीमेर हुआ था जिसकी स्टोरी बेस थी मीरा नाम की एक खुसमिजायत लड़की पर जिसकी लाइफ सड़न यूटर्न लेती है उसकी शादे के बाद वैलिसो को ओर्डिंस ते काफी प्रसंद किया था तो दोस्तो अब चलते है रैंक नमबर 8 के तरफ जहाए सीरियल किट्टू सब जानती है जोकि 2005 में प्रीमेर हुआ था ये एक निउस्रूम ड्रामा था जिसके स्टोरी जर्नलिस्ट के टूर्फ कातियाईनी प्रोहित के उपर बेस थी कि कैसे वो अपनी परसनल लाइफ, लव लाइफ और अपने कैरियर को साथ लेकर चलती है इस हिट्स होके दो साल में कुल 312 एपिसोड आये थी तो दोस्तो अब हम आ गए रैंक नमबर 7 के तरफ जाय सीरियल घर एक सपना जो की 2007 में प्रीमेर हुआ था जिसके स्टोरी बेस थी काकुल नाम के एक लड़की पर जिसे साधी के बाद पता चलता है कि उसके हस्बर्न उससे पसंद नहीं करता और ना ही उसके इनलोज उससे अच्छा व्यवार करते है और इन सबके खिलाफ काकुल अपनी अक्सेप्टेंस के लिए लड़ती है इस हिट्सो के टोटल 657 एपिसोड आये थे तो दोस्तो आप बात करेंगे रैंक नमबर 6 की जाय किट्स हूँ जस किट्स जो की चैल्ड आउडियंस के बीच काफी बड़ा हिट हुआ था इस सो में कई बड़िया कार्टून स्टोरीज दिखाये जाती थी जिसमें से सिब्बा दालॉयन किंग को बहुत पसंद किया गया था वैल ये शो 90's किट्स के लिए काफी काफी memorable शो माना जाता है तो दोस्तो अब हम आचुके रैंक नमबर 5 पर जाय 2009 में आया सीरियल के सरिया बालम आवो हमारे देश जिसके कहानी गरीब लड़की रुकमनी पर अधारी थी जिसके चहरे के एक तरफ जले का निशान होता है जिस वज़े से उसे सोसाइटी अपने हस्बेंड और इनलोज से हेट और इंसल्ट का सामना करना पड़ता है अपने acceptance के लिए लड़ती रुकमनी की कहानी को अच्छी विवर्शिप मिली और ये सीरियल को ये दो साल तक चला वेल दोस्तों आप बात करेंगे रैंक नमबर चार की जाहें सीरियल चाचा चौधरी जो की सार 2002 में आया था जिसकी कहानी एक कॉपिलर कॉमिक्स करेक्टर चाचा चौधरी और उनके साल थी साबू के अजब गजब किस्तों पर अधारित थी 200 किट्स और टीन ओडियंस के बीच काफी सूपर हिट रहा इसके दो सीजन्स के साथ 415 एपिसोड प्रसारित हुए थे तो दोस्तों अब हम आ गए रैंक नमबर तीन की तरफ जहे 2008 में आया सहरा वनकर सीरियल माता की चौकी जिसकी कहानी मा वैशनू देवी की भक्त वैशनवी की श्रद्धा पर बेज थी कि कैसे मा वैशनू आने वाली हर चुनोतियों में अपनी भक्त को सही मार्ग दिखाती है पर इस सुपर हिट सीरियल के टोटल 845 एपिसोट आये वैल दोस्तों अब मोवन करते रैंक नमबर दो की ओर जहे साल 2011 में आया सीरियल जहे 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 बजरंग भली जो की भगवान श्री हनुमान जे की बाल लेलाओ की नटकट कहानियों को डरसाता था और श्री राम की तर जो के है साल 2005 में आया सीरियल वो रहने वाली महलों की जिसकी कहानी महलों में पली बड़ी रानी और एक लोवर बिडि़ ग्लास फैमली के लड़के राज की लभीस्टोरी पर बेस थी तो में रानी की दो और पीडियों की कहानी भी दिखाए गई थी.. वो रहने वाली महलों की साहरावन की हिस्टरी का सबसे सक्सेस्फुल सो माना जाता है और इसने कुल 1387 एपिसोड्स ओन एर खिये थे तो दोस्तो ये थे साहरावन के टॉप 20 मोस्ट लवड और रिमार्किबल सीरियल्स तो इस वीडियो के कॉमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताए कि इन में से कौन साहरावन का सीरियल आपको सबसे ज़्यादा पसंद था इसी के साथ इस वीडियो में इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करना ना भूले और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें तो मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू